जी हाँ दोस्तों, इस वक्त की ऐसी अपडेट sidhu moosewala जी के हत्याकांड को लेकर सामने आई है जिसे सुनकर आप भी चौंक उठेंगे। अब तक ये कयास लगाए जा रहे थे कि sidhu moosewala जी की हत्या जो हुई थी विक्की मिड्डू खेड़ा के हत्या की वजह से उस, उनकी हत्या कर दी गई और बार-बार लॉरेंस यही कह रहा था कि उसी की वजह से जो है सिद्धू की हत्या करवाई हमने, लेकिन अब जो है कोई और ही खुलासा हुआ है sidhu moosewala जी के हत्याकांड में। जी हाँ, sidhu moosewala जी के हत्याकांड में जो है Lawrence Bishnoi के भांजे Sachin Bishnoi का तगड़े वाला खुलासा जो है सामने आया है। उसने सारे के सारे राज जो है लॉरेंस और गोल्डी को लेकर पुलिस रिमांड में उसने उगल डाले हैं। आपको बता दें, लॉरेंस का भांजा Sachin Bishnoi ने ऐसे राज से पर्दा उठाया है जिसे सुनकर आप भी चौंक उठेंगे, कहेंगे कि ऐसे कैसे हो सकता है। देखिए, 2021 से जो है sidhu moosewala जी की हत्या की प्लानिंग रची गई थी। इस बात का कबूलनामा जो है पुलिस रिमांड में Sachin Bishnoi ने किया है, जो कि लॉरेंस का भांजा है। वहीं आपको बता दें, एक ऐसा खुलासा किया है जो अब तक नहीं हुआ था। सचिन ने बताया कि Lawrence Bishnoi ने sidhu moosewala को गांव भागो माजरा में कबड्डी कप में जाने से मना किया था फोन करके, लेकिन इसके बावजूद भी मूसेवाला कबड्डी कप में गया था, जिसका ऑर्गेनाइजेशन जो है बम्बिया गैंग के द्वारा किया गया था। बम्बिया गैंग के सपोर्ट में थे sidhu moosewala जी, ऐसा जो है Sachin Bishnoi का कहना है। मूसेवाला को Lawrence Bishnoi ने कहा था फोन के जरिए कि वहां परफॉर्म नहीं करना है तुझे। यहां तक कि लॉरेंस के बार-बार मना करने पर भी sidhu moosewala जी जो है कबड्डी कप में गए, जो कि बम्बिया गैंग के द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया था। ये भी खुलासा किया Sachin Bishnoi ने कि कबड्डी कप बम्बिया गैंग का लक्की पटियाल जो है करवा रहा था ऑर्गेनाइज, जिसकी Lawrence Bishnoi से गहरी रंजिश चल रही थी। कबड्डी कप होने के बाद लॉरेंस ने sidhu moosewala को एक बार फिर से फोन किया, जिस दौरान दोनों में दुश्मनी बढ़ गई थी। Lawrence Bishnoi ने इसकी शिकायत goldy brar को लगाई। तब goldy brar को मूसेवाले ने कहा था कि अपने बाप को कह दे जो करना है कर ले, मैं अपनी मर्जी का मालिक हूँ, जो मेरा मन करेगा वो मैं करूंगा, किसी से डरता वरता नहीं हूँ। Sachin Bishnoi ने आगे एक अन्य हैरानीजनक खुलासा करते हुए कहा कि हत्या करने के बाद यूपी के एक एमएलए ने उनकी मदद की थी, जिसका नाम विकास है। जो एमएलए विकास है उसके फार्म हाउस पर ही सचिन ने बतला-, बताया कि sidhu moosewala जी की हत्या, अ, की सारी प्लानिंग वहीं की थी और उन्होंने ही पनाह दी इन सभी हत्यारों को। हत्या से पहले भी वहां जो था फार्म हाउस पर ही रिहर्सल कर रहे थे सभी मिलकर हत्या की। पुलिस अब तक आपको बता दें एमएलए से भी पूछताछ जो है कर सकती है, क्योंकि उसका नाम पूरी तरह से ऑन रिकॉर्ड अब सामने आ चुका है, कोई बचने वाला नहीं है। कुछ पंजाबी गायक भी हैं जिनका नाम भी Sachin Bishnoi ने लिया है, बहुत जल्द उन सबका नाम भी सामने आने वाला, आने वाला है। हालांकि सिद्धू के पिता balkaur singh जी अपने हर स्पीच में पंजाब के कई सिंगरों का नाम ले चुके हैं और उन्हें पहले से ही सारी बातों की जानकारी थी। पुलिस ने अब उगलवाई है सच्चाई और अब जो है बताया जा रहा है कि goldy brar को भी बहुत जल्द पकड़ लिया जाएगा और इंडिया लाया जाएगा। वेल, sachin bishnoi के खुलासों को लेकर आप क्या कहना चाहेंगे, जो भी आपकी राय है खुलकर कमेंट सेक्शन में जरूर व्यक्त कीजिएगा दोस्तों। साथ ही नीचे hashtag justice for sidhu moosewala जरूर लिखिएगा। धन्यवाद।